तो जैसा कि आपको पता है आपकी college counselling स्टार्ट होने वाली है, आपका जेई एडवांस का एग्ज़ाम भी हो चुका है एंड इस टाइम पे आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि college काउंसलिंग आखिर में होती क्या है, क्या इनकी प्रोसेस रहती है, कितने टाइप की होती है एंड क्या-क्या गलतियाँ आपको नहीं करनी है। और भी हम इसमें कई सारी चीज़ें देखेंगे कि आप लोअर रैंक से भी किसी अच्छे college में अच्छी ब्रांच कैसे ले सकते हैं। तो चलिए इन सभी चीज़ों के बारे में हम एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम यही देख लेते हैं कि आखिर में college काउंसलिंग होती क्या है। तो आपने पहले भी कई सारी वीडियोस देखी होंगी, आपको पता भी होगा, लेकिन मैं आपको सिंपल सी लैंग्वेज में समझा देता हूँ कि काउंसलिंग का हिंदी में मतलब रहता है परामर्श देना। यानी college काउंसलिंग एक ऐसी प्रक्रिया है परामर्श देने की जिसमें आपको बताया जाता है जो भी आपने उन्हें इन्फॉर्मेशन दी है उसके अकॉर्डिंग कि आपको किसी college में कौन सी ब्रांच अलॉट हुई है। यानी कि सिंपल सा मतलब है कि आपको किसी college में कौन सी ब्रांच मिलना चाहिए आपकी रैंक के अकॉर्डिंग, वो डिसाइड करने की एक प्रोसेस को हम college काउंसलिंग बोलते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि ये कितने टाइप की होती हैं। तो इसमें कई सारे टाइप हैं। हर स्टेट गवर्नमेंट कॉलेजेस अलग-अलग अपनी काउंसलिंग करवाता है एडमिशन के लिए। और जैसे हमारे N I Ts, I I Ts, triple I Ts के लिए जोसा काउंसलिंग होती है। हमारे मध्य प्रदेश के स्टेट गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए M P D T counselling होती है, नीट के लिए अलग काउंसलिंग होती है एंड सभी चीज़ों के लिए अलग-अलग काउंसलिंग चलती है। और जैसे यूपी के लिए U P T U counselling होती है और भी कई सारी काउंसलिंग है। आप यहाँ पे लिस्ट देख सकते हो, हर स्टेट के गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए लगभग अलग-अलग काउंसलिंग कर दी है। और सी यू ई टी हो गया, उसके लिए अलग काउंसलिंग चलेगी। तो ऐसे करके कई सारे टाइप की काउंसलिंग होती हैं। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि ये हमें जानने की ज़रूरत क्या है। तो बता दूं कि अगर आप एमपी के स्टूडेंट हो और आपको मान लो यूपी में एडमिशन लेना है तो आपको पता होना चाहिए कि वहाँ पे भी एक ऐसी काउंसलिंग होती है जिसमें आप एडमिशन ले सकते हो अगर आपके पास एमपी में कोई अच्छा ऑप्शन नहीं मिलता। तो ऐसे कई सारे लोग रहते हैं जो कि यूपी से एमपी में ट्रांसफ़र होते हैं, एमपी से यूपी चले जाते हैं, तो ये होता रहता है। तो जो भी आपके आसपास के स्टेट्स हैं आपको उनके बारे में भी पता होना चाहिए, उनके college के एडमिशन की प्रोसेस के बारे में। तो आई होप कि आपको ये समझ आया होगा। अब हम बात करते हैं कि college काउंसलिंग की प्रोसेस क्या रहती है। तो वैसे तो हर काउंसलिंग की अलग-अलग प्रोसेस रहती है, थोड़े-थोड़े डिफरेंसेस रहते हैं, लेकिन हमारा main focus M P D T counselling पर रहेगा क्योंकि हम mp dte counselling पर ज़्यादा बात कर रहे होंगे और हमारा जोसा पे भी थोड़ा सा फोकस रहेगा। तो हम mp dte counselling की प्रोसेस देख लेते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, अभी कुछ दिन बाद एक सीट चार्ट आ जाएगा, उसमें डेट्स लिखी होंगी। तो इसकी एक प्रोसेस रहती है। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है mp dte की वेबसाइट पर, देन आपका वेरिफिकेशन होता है, वेरिफिकेशन के बाद आपको चॉइस फिलिंग करना होता है, चॉइस फिलिंग करने के बाद आपको एक सीट अलॉट कर दी जाती है। उसके बाद आपका फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, आपको college के अंदर डॉक्यूमेंट लेकर जाना होता है और आपका एडमिशन हो जाता है।
जैसे हमारे ट्वेल्थ के अंदर, टेंथ के अंदर स्कूल में एडमिशन होते थे, उस तरीके से कॉलेजेस के अंदर एडमिशन नहीं होते, उसकी एक प्रोसेस रहती है, जैसे ही हम college काउंसलिंग बोलते हैं। अब इसमें कुछ राउंड्स होते हैं, ये हर काउंसलिंग में अलग-अलग होते हैं। जैसे जोसा के अंदर काफ़ी ज़्यादा आपको देखने मिल जाएंगे, लगभग छः राउंड के करीब होते हैं। mp dte के अंदर दो से तीन राउंड आपको देखने मिल जाते हैं। तो राउंड से क्या होते हैं तो इनके बारे में बता दूँ तो क्या होता है कि पहला राउंड चलेगा, जितने भी लोगों ने पार्टिसिपेट किया काउंसलिंग में, और आपका किसी college की forty to fifty percent seats first round के अंदर फिल कर दी जाती हैं। उसके बाद एक परसेंटेज सेट कर देते हैं कि सेकंड राउंड में हमें कितने परसेंटेज सीट को फिल करना है। इस तरीके से ये राउंड चलते जाते हैं। तो आपकी पूरी प्रोसेस के अंदर सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ रहती है, वो रहती है हमारी चॉइस फिलिंग। अब ये चॉइस फिलिंग क्या होती है, इसके ऊपर मैं एक अलग से डिटेल में वीडियो बना दूंगा, फिर भी आपको एक ओवरव्यू दे देता हूँ। चॉइस फिलिंग का मतलब क्या है कि आपको चॉइस करके फिलिंग करना है, यानी कि आपको जो भी फॉर एग्जांपल एमपी के जितने भी colleges M P D T counselling के अंदर आते हैं, वो सारे कॉलेजेस की सारी ब्रांच की लिस्ट आपके पास होगी। अब आपको चॉइस करके फिल करना है कि पहले आपको कौन से college की कौन सी ब्रांच चाहिए, देन आपको कौन से college की कौन सी ब्रांच चाहिए। तो इस तरीके से आपको उन्हें सेट करना होता है। और जब भी आपको कोई सीट अलॉट होती है तो ऊपर से ही चेक करते आते हैं। मान लो आपकी रैंक एट्टी थाउजेंड है तो आपको चेक करेंगे कि आपको S G S I T S college की सी एस मिल सकती है या नहीं मिल सकती, नहीं मिल सकती तो उसे हटा देंगे। Then S G S I T S की मान लो I T भरी है आपने तो I T मिल सकती है नहीं मिल सकती, ऐसे करके ऊपर से आते हैं। अगर आपने पहले ही कोई गलत ब्रांच भर, मान लो एल एन सिटी की कोई लोअर ब्रांच भर दी और आपकी रैंक बहुत अच्छी है तो आपको वही ब्रांच अलॉट कर दी जाएगी, फिर नीचे वाली ब्रांचेस को नहीं देखा जाएगा। तो चॉइस फिलिंग सबसे इम्पोर्टेंट रहती है। तो जब भी आप करो तो चॉइस फिलिंग देख कर करना, और जैसे ही आपकी प्रोसेस चलेगी mp dte counselling की तो आपको बता दिया जाएगा कि किस तरीके से फिल करना है, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हम बात करते हैं कि आपको college काउंसलिंग के अंदर क्या-क्या मिस्टेक्स नहीं करनी है, ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले आपको मिस्टेक नहीं करनी है डॉक्यूमेंट्स की। कई सारे लोगों के पास डॉक्यूमेंट्स ही नहीं होते, डॉक्यूमेंट्स हैं भी तो वो गलत रहते हैं, उनमें कुछ कुछ मिस्टेक्स रहती हैं। तो अभी आपके पास टाइम है कि आप अपने पूरे डॉक्यूमेंट्स, कुछ जो नए हो सकते हैं उन्हें नए बनवा लीजिए, कुछ जो नहीं हैं वो भी बनवा लीजिए, क्योंकि लोगों के पास सही से डॉक्यूमेंट्स भी नहीं होते तो उन्हें college एडमिशन टाइम में काफ़ी प्रॉब्लम आती है। अब हम बात करते हैं कि काउंसलिंग करने का बेस्ट तरीका क्या होना चाहिए ताकि हमसे कोई भी मिस्टेक ना हो और हमें कम रैंक पर भी एक अच्छे college में अच्छी ब्रांच मिल सके। तो मुझे आज काउंसलिंग को देखते हुए दो साल हो चुके हैं, तो उसके एक्सपीरियंस के थ्रू मैं आपको बताने वाला हूँ।
तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अपना फर्स्ट राउंड के अंदर रजिस्ट्रेशन कर देना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको अपग्रेड राउंड में पार्टिसिपेट करना है और आपको सीट अपनी अपग्रेड करवा लेनी है। देन आपको इंटरनल ब्रांच चेंज के थ्रू अपनी ब्रांच अगर लग रहा है कि मुझे अच्छी ब्रांच नहीं मिली तो आपको एक इंटरनल ब्रांच चेंज के थ्रू जो कि लास्ट में होता है उसके थ्रू आप अपनी ब्रांच चेंज करवा सकते हो। तो ये तीन तरीके हैं कि आप इन तीन तरीक़ों से गुजरोगे तो आपको ज़्यादा चांसेस है कि आपकी कम रैंक पर भी आपको एक अच्छे college में अच्छी ब्रांच मिल सके, क्योंकि इन्हीं राउंड्स के अंदर आपको ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि आपकी जो रैंक है उसके हिसाब से आपको एक बेस्ट college में अच्छी ब्रांच मिल सके। तो कोशिश करना कि फ़र्स्ट राउंड के अंदर आप एक अच्छा college चूज़ कर लेना। चूज़ करने के बाद इंटरनल ब्रांचेज के थ्रू आपके पास मौका रहेगा कि वहाँ से आप एक अच्छी ब्रांच में उसे ट्रांसफ़र करवा लो। तो ये एक तरीका रहता है और ये वेरी भी करता है। पिछले साल सेकंड राउंड के अंदर कट ऑफ बहुत ही हाई चली गई थी, यानी कि अस्सी हज़ार रैंक पर भी आपको IET DAVV Indore के अंदर सी एस I T जैसी ब्रांच अलॉट हो गई थी। तो वो भी एक अलग ही था, वो किस्मत थी लोगों की कि उन्हें मिल गई। तो ये कभी-कभी हो जाता है, लेकिन ज़्यादातर चांसेस नहीं रहते। सबसे बेस्ट तरीका यही है कि राउंड वन के अंदर आओ, अपग्रेड करवाओ अपनी सीट को and then internal branch change के थ्रू अपग्रेड करवा लो। तो इन तीन तरीक़ों से आप अपनी कम रैंक पर भी एक अच्छे college में अच्छी ब्रांच पा सकते हो। तो आई होप कि हमने जिन भी चीज़ों के बारे में बात की है इस वीडियो में आपको समझ आ गया होगा। फिर से मैं आपको एक समरी दे देता हूँ कि सबसे पहले हमने काउंसलिंग के बारे में बात की क्या होती है। तो ये एक प्रोसेस है college के अंदर एडमिशन लेने की, सिंपल सा है। देन हमने काउंसलिंग के टाइप देखे कितने टाइप की होती है, जो कि आपको लिस्ट दिख रही है। और थर्ड हमने देखा कि काउंसलिंग की प्रोसेस क्या रहती है। प्रोसेस के अंदर देखा सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, देन वेरिफिकेशन होगा, देन चॉइस फिलिंग होगी, फिर हमें सीट अलॉट होगी एंड देन हम फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे। तो ये हमारी प्रोसेस रहती है। देन हमने देखा कि हमें क्या क्या मिस्टेक्स नहीं करनी है। मिस्टेक्स के अंदर देखा सबसे पहले डॉक्यूमेंट्स का, डॉक्यूमेंट की वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वो ज़रूर देख लेना और सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी करके रख लेना, डॉक्यूमेंट सही होना चाहिए। और देन हमने देखा रजिस्ट्रेशन में कोई भी गड़बड़ नहीं होना चाहिए, चॉइस फिलिंग में कोई भी गड़बड़ नहीं होना चाहिए। देन हमने देखा कि क्या बेस्ट तरीका होना चाहिए काउंसलिंग का। तो सबसे पहले आपको फर्स्ट राउंड के अंदर रजिस्ट्रेशन करना है, फिर अपग्रेड करवाना है, देन आपको इंटरनल ब्रांच चेंज के थ्रू जाना है। तो एक बेस्ट तरीका है कि आपको कम रैंक पर भी अच्छे college में अच्छी ब्रांच मिल पाए। तो और भी आपको किसी भी चीज़ से रिलेटेड कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। साथ ही Instagram पर फॉलो ज़रूर कर लेना और Telegram ग्रुप को भी ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपकी काफ़ी सारी चीज़ें आती रहती हैं।
तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो और आपको college रिव्यू देखना है तो पहले भी हमने कई सारे college रिव्यूज़ बनाए हुए हैं, उसकी एक प्लेलिस्ट मैं बना दूंगा, तो आप प्लेलिस्ट जाकर देख सकते हैं। और कई सारे college स्टूडेंट के साथ भी हमने पॉडकास्ट किए हैं, एल एन सिटी हो गया, हमारा IET DAV भी हो गया, जैक जबलपुर हो गया, और भी कई सारे हैं। और जो भी हमने college रिव्यूज़ बनाए हैं उन सभी में वहीं के स्टूडेंट से बात की है, तभी आपको वो इन्फॉर्मेशन दी है, तो आपके लिए वो बहुत बेनिफिशियल होंगे चूज़ करने के लिए। तो वो जाके आप ज़रूर देख लेना, उसकी प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको मिल जाएगा, नहीं तो आप चैनल पे जाके अभी देख सकते हो। तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अपने दोस्तों को भी शेयर करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।